Love Infinite में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम करने जा रहे हैं tarot reading Divine Masculine की और उसके Karmic रिलेशंस के साथ कि उनका क्या संबंध अभी तक बना हुआ है या छोड़ दिया है। तो फर्स्ट कार्ड जो निकल के आया है वो किंग ऑफ कप्स का है, वो तो काफ़ी गुडनेस का है आ, कार्ड माना जाता है, यानी कि जो Divine Masculine है वो काफ़ी एनरिच की स्थिति में है, अपने आप को उन्होंने काफ़ी अवेकन किया, एक्नॉलेज किया। अब आप लिबर्टी में आ चुके हैं, Divine Masculine अगर सुन रहे हैं तो काफ़ी जेनरसिटी का कार्ड है ये। इन्होंने अपने आप को सारी इल विल से बचा के रखा, मतलब जो भी इनकी Karmic थी ये इनको अभी तक समझ नहीं आया था, लेकिन अब समझ आ चुका है, और जिससे कि वो ये इस तरह से एक पश्चाताप के मूड में बैठे हुए हैं कि ये मुझसे क्या हो गया, और इस वजह से वो आगे बढ़ने की ओर हैं। किंग ऑफ वांड्स है, यानी कि इनके जो Karmic हैं, यानी कि Divine Masculine से मैं बात करूं तो आपके जो Karmic हैं वो आपको डोमिनेट करते हैं। Karmic आपके कोई भी हो सकते हैं, तो जिस Karmic रिलेशन में आप फंसे हुए हैं वो आपको डोमिनेट करते हैं कि आपको यही करना है, यहीं रहना है, इस तरह से। और डिवाइन फेमिनाइन के पास ना जाने के लिए उन्होंने सारे फंडे अपना रखे थे अब तक, और जो कि आप उससे तोड़कर आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि यहाँ डिवाइन फेमिनाइन की जो करंट एनर्जी है, जो करंट फीलिंग है, वो काफ़ी अच्छी है, क्योंकि स्ट्रेंथ कार्ड आया है, ये डिवाइन फेमिनाइन के लिए है, क्योंकि सेकंड आपका पर्सन का होता है। तो ये लॉयन की एनर्जी है, बिल्कुल लॉयन लेडी है ये। इन्होंने अपने आप को बहुत ही हाईली इंट्यूटिव बना लिया है, बहुत ही कुछ अच्छे काम करने लगी हैं, कुछ इसी तरह के लाइट वर्कर वाले काम, किसी की हेल्प करना, कुछ और इस तरह के मैजिकल वर्क करने लगी हैं वो। मैजिकल इन द सेंस कि जो भी कुछ ऑनेस्टी से किया जाए, जो भी कुछ अपने ह्यूमैनिटी के लिए किया जाए, उसमें एक मैजिक तो अपने आप ही ईश्वर डाल ही देता है। तो इस तरह से वो स्ट्रेंथ कार्ड दिखाता है कि आपकी जो पर्सन है डिवाइन फेमिनाइन है, वो बहुत खूबसूरत एनर्जी में आ चुकी है। नेक्स्ट कार्ड एम्परर कार्ड है। इधर जो है आपकी फीलिंग भी इसी तरह की उन्हीं की तरफ दौड़ी चली जा रही है कि आप जानते हैं कि आपकी डिवाइन फेमिनाइन है वो आपको कितना चाहते हैं, उनका क्या पैशन है और वो आगे क्या करना चाहती हैं और कितनी स्ट्रांग वो हो चुकी हैं, क्योंकि आप उनके पास जाने से डर रहे हैं, क्योंकि अब आपको ये लग रहा है कि क्या मैं उसके लायक हूँ, क्योंकि जब उसे मेरी ज़रूरत थी तो मैंने उसे छोड़ दिया था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। आप अपनी डिवाइन फेमिनाइन के साथ सारी खुशियाँ सेलिब्रेट करना चाहते हैं, लेकिन इस सेवन ऑफ कप्स में ये दिखाता है कि आप जो है सारी खुशियाँ, सारे कप्स छोड़ छाड़ के, तोड़ ताड़ के आगे चले गए थे। मतलब उनके जितने भी इमोशंस थे आपके प्रति वो सब आपने तोड़ दिए थे, क्योंकि अब वो अब हर्मिट मोड में है, इसलिए वो परेशान हैं। मतलब Divine Masculine से अगर मैं बात करूँ तो आप जो हैं इस टाइम हर्मिट मोड में चल रहे हैं, आप कुछ नहीं कर पा रहे, आपके लिए कोई रास्ता ही नहीं है और दिन रात एक तरह से एक से ही हो गए, मतलब सब कुछ रात ही रात दिखाई दे रही है, अंधेरा हो रखा है, आपको कोई कोई सही डायरेक्शन मिल नहीं पा रही अभी तक। लेकिन फिर भी जो ये Karmic से आपने संबंध काफ़ी कुछ तोड़ा है, पहले वो आपको डोमिनेट करते थे, लेकिन कहीं भी आपने भी यहाँ पर आ, उनके अगेंस्ट हाथ उठाना शुरू कर दिया, इस तरह से ये दिखाई दे रहा है। क्योंकि यहाँ डेथ कार्ड है, यहाँ आप, आपका ईगो की डेथ हुई है, प्लस रिग्रेट आप ये कर रहे हैं कि मैंने डिवाइन फेमिनाइन के साथ ये क्या कर दिया। आगे नेक्स्ट आता है ये सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है। इसमें आपने अपनी एनर्जी को, जैसे डिवाइन फेमिनाइन ने अपनी एनर्जी को लाइक फिनिक्स ऊपर उठा लिया था, हर मुसीबत से ऊपर उठा लिया था आपने, चाहे उनको कितनी वर्स्ट कंडीशन में आप छोड़कर आए, वैसे ही अब आपकी कंडीशन है कि जितने भी कार्मिक्स ने आपको परेशान किया, तंग किया और जो भी कुछ आपके साथ हुआ है, कुछ भी हो सकता है ब्लैक मैजिक वगैरह या किसी भी तरह से उन्होंने आपके ऊपर स्पेल किया है, रोका है किसी तरह से, तो आप जिस भी तरीके से वहाँ पर रुके, अब आप उस बंधन को तोड़ चुके हैं, कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। क्योंकि आप जो है अपनी सारी खुशियाँ डिवाइन फेमिनाइन के साथ बिताना चाहते हैं। यहाँ पे सेलिब्रेशन का भी कार्ड है, आप सेलिब्रेट करना चाहते हैं। टेन ऑफ पेंटिकल्स भी है, आप अपनी ज़िंदगी अपनी डिवाइन फेमिनाइन के पास ही गुजारना चाहते हैं, क्योंकि आप एक वाइज पर्सन बन के उभरे हैं। आपको बहुत लव और कॉन्फिडेंस है, बहुत होप है, बहुत ही आत्मविश्वास और इमोशंस के साथ आप एक गुड इंटेंशन से भरे हुए हैं और डिवाइन फेमिनाइन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। It means fashion and intimacy सही जगह पर है आपकी, जो भी आपका पैशन है डिवाइन फेमिनाइन की तरफ जाने का, लेकिन थोड़ा बहुत स्ट्रगल स्ट्रगल्स भी है। स्ट्रगल्स इस तरह से है कि वो अभी भी आपको अपनी तरफ खींचते हैं किसी ना किसी कारण से, और आपके डिवाइन फेमिनाइन जो हैं वो कोकून की तरह बनकर और उन्होंने वो बटरफ्लाई बनना सीख लिया है, वो बटरफ्लाई बन चुकी है और अब आपका टाइम है कि उनकी तरह अपने आप को आइसोलेशन में लाकर चेंज करने का। तो आप भी इधर Karmic से डिटैच हो चुके हैं। Now you are feeling cool और आप सोच रहे हैं कि यस I am मी, अब मैं हूँ जो हूँ, जो मैं हूँ वो मेरी आत्मा है और मेरी डिवाइन फेमिनाइन वही मेरी हाफ सोल है। तो आप जो है ट्रस्ट कर रहे हैं अब इसी पर कि जो है वही है। किंग ऑफ स्वॉर्ड्स आता है क्योंकि जो आपके Karmic है वो सब जानते हैं, वो आपके फ्यूचर को भी जानते हैं, लेकिन फिर भी वो आपके फ्यूचर से खुश नहीं हैं। इस वजह से वो आपको कुछ ना कुछ गलत स्पेल करके आपको गलत अपनी तरफ खींच लेते हैं। तो आपने जो अभी तक जितने भी स्ट्रगल किया उस Karmic के साथ रहते हुए, तो ये आपने इस तरह से किया है कि अब आप सेल्फ लव करना सीख गए हैं। काफ़ी कुछ Divine Feminine की एनर्जी से आप इफ़ेक्टिव हुए हैं, काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ा है आपके ऊपर। जितने भी वो Karmic के साथ नार्सिसिस्ट बिहेव भी थे, डिफ़िकल्ट पीपल थे, इन सबसे आप काफ़ी उठ चुके हैं। ये बेकार के जो आपके रिलेशंस थे ऑफिस में और ये फ्रेंड सर्कल जो भी था आपका, उसको आपने नो करना सीख लिया है। और हेल्थ वाइज भी आप अपने आप को हील कर चुके हैं और इमोशनली भी आप अपने आप को स्टेबल कर रहे हैं, सिक्योर फील कर रहे हैं। ऑल इन ऑल अगर देखा जाए तो इट्स अ गुड साइन कि आप रीयूनियन की तरफ बढ़ रहे हैं, आप अपनी Divine Feminine की तरफ बढ़ रहे हैं। यहाँ पर यही दिखाई दे रहा है, आप फुल्ली फोकस दिखाई दे रहे हैं। तो बहुत प्यारी रीडिंग निकल कर आई है Divine Masculine की और मैं बस यही कहना चाहूँगी कि आप अपना ध्यान रखें और यूनियन की तरफ आगे बढ़ें और कुछ भी काम करने से पहले कॉन्शियसली सोच लें कि मुझे एग्जैक्टली करना क्या है। So thank you so much for watching and have a nice day.